हाय दोस्तों, Sunday kitchen Heer में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मटन। तो आज हम घर पे मटन बनाएंगे, वो भी हम यहाँ पे हाफ के जी मटन लिए, इसे अच्छे से हम वॉश कर लिए। यहाँ पे हम तीन प्याज लिए हैं, इसे अच्छे से हम चॉप कर लेते हैं। यहाँ पे हम मेरा प्याज भी चॉप हो गया और एक प्याज को हम अलग से चॉप करके रखे हैं, उसे हम फ़ोरन में ऐड करेंगे। तो ये देखिए मेरा इधर एक प्याज चॉप कर लिए। यहाँ पे हम आधी लहसुन का पेस्ट ऐड किए हैं, तो आधी लहसुन का पेस्ट हम यहाँ पे रेडी कर लिए हैं। और इसमें हम कुछ आ, मसाला पाउडर हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम दो चम्मच जीरा पाउडर, वन चम्मच हम मरीच गोल मरीच पाउडर, दो चम्मच हम धनिया पाउडर, वन चम्मच हम हल्दी पाउडर और एक चम्मच आधा चम्मच हम मिर्ची पाउडर ऐड करें। यहाँ पे कुछ हम खड़े मसाले लिए हैं गरम मसाला का, और हाफ चम्मच हम जीरा लिए, खरा जीरा, और तेज़पत्ता दो से तीन लिए। यहाँ पे मेरा सब रेडी हो गया है। अब यहाँ पे हम एक कढ़ाई लेंगे, तेल अच्छे से गरम कर लेंगे। यहाँ पे जो खड़ा मसाला था उसे हम ऐड कर देंगे। ये देखिए अब यहाँ पे हम प्याज भी ऐड कर दिए। इसे अच्छे से हम प्याज को ब्राउन कलर तक हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे, जलाएंगे नहीं। अब हम यहाँ पे मटन ऐड करेंगे। मटन को अच्छे से हम चला लेंगे। यहाँ पे सब मटन ऐड कर दिए, इसे अच्छे से हम चला के अब यहाँ पे जो खा प्याज को हम चॉप करके रखे थे वो प्याज हम यहाँ पे रख देंगे, ऐड कर देंगे। ये देखिए अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें मसाला ऐड करेंगे। तो जो मसाला हम रेडी करके रखे थे वो मसाला ऐड कर देंगे और अपने स्वाद के अनुसार आप नमक ऐड करें। यहाँ पे हम अपने स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर रहे हैं। आप जितना मटन बना रहे हैं उसके हिसाब से आप नमक ऐड कीजिए। इसे अच्छे से चला लेना है, इसे ढक देना है। इसमें जो पानी आएगा उसी पानी से आपको कम से कम दस से पंद्रह मिनट आपको पकाना है इसे। फ्लेम, गैस का फ्लेम कम करके ही पकाइए कि जलेगा ही नहीं और टेस्टी भी बने। तो इसे हम गैस का फ्लेम कम करके अच्छे से पकाएं। ये देखिए मेरा पानी भी उसमें का पूरा सूख गया और कितना अच्छा कलर भी आया है। ये देखिए पूरा तेल छोड़ दिया है मसाला। अब हम इसमें पानी ऐड कर रहे हैं, पर हम यहाँ पे गुनगुना पानी ऐड कर रहे हैं। आप कभी भी मटन बनाएं तो उसमें गुनगुना ही पानी ऐड करें। हम यहाँ पे अलग से पानी गरम करके रखे थे, उसे ही ऐड कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम पानी ऐड करके 10 से 15 मिनट हम इसे पकाएँगे। मटन को गलाना है यहाँ पे। तो बीच बीच में आप चलाते रहिएगा और फ्लेम मध्य मन एकदम कम करके नहीं, बीच पे ही आपको पकाना है। और यहाँ पे हम गरम मसाला ऐड कर रहे हैं, कुटा हुआ गरम मसाला है, पिसा हुआ पाउडर है। और ये देखिए मेरा 10 से 15 मिनट में कितना अच्छा कलर आ गया। यहाँ पे आप गरम यहाँ पे गरम मसाला के बाद आप क्या कीजिएगा, इसे ढक के पकाइएगा और अच्छे से भुनिएगा। उसके बाद आप यहाँ पे मीठा अत्तर एकदम वो एक बूंद आप रख सकते हैं सिर्फ खुशबू के लिए, अगर आपको खुशबू पसंद है तो। और नहीं अगर पसंद है, आ, अगर आपके पास मीठा अतर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और 10 से 15 मिनट आप इसे भूनिए, इसका कलर लाइए। जितना आप भुनिएगा उतना ही टेस्टी बनेगा मटन आपका। अब उसके बाद आपको ग्रेवी चाहिए तो आप ग्रेवी के लिए हम गर्म पानी यूज़ किए हैं जो बचा हुआ था ग्रेवी के लिए, और पाँच मिनट तक हम इसे ढक देंगे। ये देखिए कम से कम हम इसे पाँच मिनट तक ढक के पकाए अच्छे से। ये देखिए मेरा मटन एकदम रेडी हो गया है। अब आप इसे सर्व भी कर सकते हैं। हम गैस के फ्लेम बंद कर देते हैं और हम सर्व करके आपको दिखलाते हैं कि मेरा मटन कैसे इतना जल्दी और एकदम रेस्टोरेंट जैसे घर पे ही हम रेडी कर लिए। ये देखिए एकदम कलर भी बहुत अच्छा आया है, एकदम ऐसा लगेगा कि आपको आप कहीं रेस्टोरेंट में बैठ के खाना खा रहे हैं, इतना अच्छा खुशबू आएगा। तो आप भी फटाफट जाइए और घर पे एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और फिर मुझे बताइए कि आपका मटन कैसा बना। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर कर दीजिए, subscribe कर दीजिए और share कीजिए अपने दोस्तों में, और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए कि मैं जो भी वीडियो डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए। ये देखिए हमने एकदम नहीं ज़्यादा पतला ग्रेवी और नहीं ज़्यादा भुना हुआ रखा है, एकदम हल्का ग्रेवी भी हम रखे हैं। और आप पराठे बनाइए, रोटी बनाइए, पुलाव बनाइए, आप किसी भी चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं, जितना अच्छा मटन रेडी हुआ है। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। खुदा हाफिज़।